नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का examachievement में। मैं करुणा आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ पेंटिंग का term first exam paper class 12th के बच्चों के लिए। जैसे कि मैंने वादा किया था कि पेपर के बाद मैं उसका सॉल्यूशन आप लोगों को कराऊंगी, तो शुरू करते हैं खंड ए से, जिसके अंदर पहला प्रश्न है, राजस्थानी चित्रकला का सबसे पहला वैज्ञानिक विभाजन किसने किया था? तो दोस्तों इसका आंसर होगा option A, Anand Kumar Swami. Question number second, Rajasthan की मारवाड़ शैली की प्रमुख उपशैलियां कौन सी हैं? तो जोधपुर, किशनगढ़ और बीकानेर तीनों मारवाड़ शैली के अंतर्गत आती हैं, तो हम जाएंगे ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 3, दाना किस शैली के चित्रकार थे? तो दाना प्रसाद थे राजस्थानी शैली के चित्रकार। क्वेश्चन नंबर 4, बसोली शैली के प्रसिद्ध चित्र का नाम बताइए। तो झूले पर कृष्ण, कृष्ण गोपियों के संग, गोवर्धनधारी कृष्ण और नंद यशोदा कृष्ण अपने सैनिकों के साथ वृंदावन जाते हुए। तो हम जाएंगे ऑप्शन बी, कृष्ण गोपियों के संग, जिसको हम गोपियों संग कृष्ण भी बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 है फ्रेंड्स, राजपूत शैली के अंतर्गत किन किन शैलियों को रखा जाता है? तो राजस्थानी, ईरानी, राजस्थानी पहाड़ी, राजस्थानी कंपनी और राजस्थानी मुगल। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि आनंद कुमार स्वामी ने राजस्थानी कला को दो भागों में बांटा था, जिसको उन्होंने राजपूत शैली नाम दिया था, और इसमें उन्होंने राजस्थानी और पहाड़ी कला को अलग अलग विभाजित कर दिया था। क्वेश्चन नंबर 6, कांगड़ा शैली के स्वर्णिम काल का चयन कीजिए। तो कांगड़ा शैली का चरम समय था राजा संसार चंद के समय, जो रहेगा ऑप्शन डी 1786 से 1805। क्वेश्चन नंबर 7, किस शैली के चित्रों में प्रेम के विभिन्न भावों का छंदमय, काव्यमय और चित्रात्मक रूप अंकित किया गया है? तो कोटा, मुगल, कांगड़ा और पटना। तो कोटा नहीं हो सकती क्योंकि वहाँ पे शिकार दृश्य थे, मुगल नहीं हो सकता क्योंकि वो दरबारी चित्र थे, और पटना शैली जो थी वो अंग्रेजों की उपजाई हुई कला शैली थी भारत में, जिसमें वो अपने पसंद के विषय को चित्रित कराते थे। तो इसमें जाएंगे हम ऑप्शन बी कांगड़ा के साथ, जहाँ पर बहुत ही सुंदर राधा कृष्ण के प्रेम पर आधारित काव्य में चित्रांकन किया गया है। क्वेश्चन नंबर 8, किस मुगल शासक ने तूतीनामा का चित्रांकन करवाया? हुमायूं, बाबर और औरंगजेब तीनों में से किसी के समय भी चित्रांकन नहीं हुआ, तो बचता है option B Akbar. Question number 9, Hamzanama का चित्रांकन किसके समय पे पूरा हुआ? औरंगजेब, शाहजहां, अकबर या जहांगीर? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी अकबर, क्योंकि शुरू हमजानामा कराई थी हुमायूं ने, लेकिन पूरी हुई अकबर के समय।
क्वेश्चन नंबर 10, मुगल चित्रकला शैली का प्रारंभ कब से माना जाता है? तो 16वीं शताब्दी से मुगल शैली का प्रारंभ माना जाता है, जब से अकबर ने शासन को संभाला। क्वेश्चन नंबर 11, जहांगीर के अनुसार उनके दरबार का सर्वश्रेष्ठ चित्रकार कौन था? तो जहांगीर अबुल हसन को सर्वश्रेष्ठ चित्रकार मानते थे, इसलिए उन्होंने इसे नादिल उल जमा की उपाधि भी दी थी। क्वेश्चन नंबर 12, गोलकुंडा शैली का प्रसिद्ध चित्र कौन सा है? तो चांद बीबी पोलो खेलते हुए ऑप्शन सी गोलकुंडा शैली का चित्र है। क्वेश्चन नंबर 13, किशनगढ़ शैली के प्रसिद्ध चित्रकार का चयन कीजिए। तो किशनगढ़ शैली का चित्रकार है Suraj Dhwaj Nihal Chand, option C. Question number 14 है फ्रेंड्स, मेवाड़ शैली में चित्रित मारू रागनी नामक चित्र के चित्रकार कौन है? तो मारू रागनी चित्र को चित्रित किया मेवाड़ शैली में शहाबुद्दीन ने, ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 15, बीकानेर शैली के उद्भव का श्रेय किसे दिया जाता है? तो मुगल को, आदिकालीन चित्रकारों को, आधुनिक चित्रकारों को या किसी को नहीं? तो बीकानेर शैली में मुगल चित्रकारों ने ही कला को शुरू किया था औरंगजेब के समय से। क्वेश्चन नंबर 16, राजस्थानी कला का प्राचीनतम केंद्र कौन सा था? तो राजस्थानी कला का प्राचीनतम केंद्र है option B Mewar. Question number 17, Jaipur शैली का आरंभिक काल किस शैली के नाम से जाना गया? तो इसके अंदर जाएंगे हम ऑप्शन सी आमेर शैली। क्वेश्चन नंबर 18, दारा सिकोह की बारात नामक चित्र किस चित्रकार द्वारा बनाया गया? तो दारा सिकोह की बारात चित्र बनाया गया उस्ताद हाजी मदनी के द्वारा, ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 19, निम्नलिखित में से कौन मुगलकालीन चित्रकार नहीं है? तो निम्न में से मुगलकालीन चित्रकार नहीं है, option B Arvind Singhania. Question number 20, Akbarnama के चित्रों की सर्वप्रमुख विशेषता है? तो अकबरकालीन चित्रों की सर्वप्रमुख विशेषता है ऑप्शन बी दरबारी चित्र। क्वेश्चन नंबर 21, रज़मनामा किसका फारसी रूपांतरण है? तो रज़मनामा फारसी रूपांतरण है महाभारत का, option B. Question number 22, Jahangir ने किस चित्रकार को नादिर उल जमा की उपाधि से विभूषित किया? तो नादिर उल जमा की उपाधि दी थी उन्होंने अबुल हसन को, मैंने अभी बताया आपको। क्वेश्चन नंबर 23, मुगल कला में छाया दर्शाने की विधि कहलाती थी परदाज, option C. Question number 24, 1793 ईस्वी में चित्रित तुजुक ए आसफी ग्रंथ का संबंध है ऑप्शन डी बीजापुर शैली से। अभी इसके अंदर इन कथनों के आधार पे हमें आंसर देना है। तो क्वेश्चन नंबर 5 है, किशनगढ़ शैली की सबसे प्रमुख विशेषता नारी सौंदर्य का उत्कर्ष है, बिल्कुल सही बात है। लंबा पतला चेहरा, लंबी नुकीली नशिका, लंबा छर्रा बदन, कमल सरीखे नेत्र, धनुषाकार बोहें, पतले अधर, मेहंदी रचे हाथ, पैरों में महावर तथा लंबे केश किशनगढ़ शैली के नारी सौंदर्य को उजागर करते हैं। ये दोनों चीज़ें सही हैं और जो ऑप्शन जो कथन आर है वो ए का अनुसरण भी करता है, तो हम जाएंगे ए और आर सही है और वो सही व्याख्या है, यानी कि ऑप्शन ए पर। क्वेश्चन नंबर 26, श्रीनाथ जी के स्वरूप के पीछे सज्जायुक्त बड़े आकार के पर्दे पिछवाई कहलाते हैं। पिछवाई नाथ द्वारा शैली की मौलिक then है, ये बिल्कुल सही है, इसमें भी हम जाएंगे ऑप्शन ए के साथ। क्वेश्चन नंबर 27, अकबर के समय मुगल चित्रशैली का उत्तरोत्तर विकास हुआ। औरंगजेब कलाओं का विनाशक सिद्ध हुआ और उसके समय अनेक कलाकार बेरोजगार हो गए। दोनों सही हैं लेकिन ये एक दूसरे को परिभाषित नहीं करते, इसलिए जाएंगे हम ऑप्शन बी के साथ। क्वेश्चन नंबर 28, कांगड़ा शैली के चित्रों में नायिकाओं की 8 अवस्थाओं का चित्रांकन देखा जा सकता है। नायिका भेद के चित्रों में कांगड़ा के चित्रकारों ने विभिन्न दशाओं में श्रृंगारिक भाव की सजीव झांकी प्रस्तुत की है। तो इसमें भी हम जा रहे हैं ऑप्शन बी के साथ। दोनों बातें सही हैं लेकिन व्याख्या नहीं है एक दूसरे की। क्वेश्चन नंबर 29, उस्ताद मंसूर मुगल शैली का प्रसिद्ध पक्षी चित्रकार था, ये बिल्कुल सही बात है। मंसूर कांगड़ा के राजा संसार चंद्र का सर्वश्रेष्ठ दरबारी चित्रकार था, ये हो नहीं सकता क्योंकि वो जहांगीर कालीन चित्रकार है। मतलब ए सही है और आर गलत है, तो हम जाएंगे 3 यानी कि ऑप्शन सी के साथ। मिला लेते हैं तो अकबर का संबंध है मुगल शैली से, संसार चंद का संबंध है कांगड़ा शैली से, साहबदीन का संबंध है मेवाड़ से और निहाल चंद का संबंध है किशनगढ़ से। तो हम जाएंगे ऑप्शन ए के साथ। दोस्तों इसी के साथ 30 क्वेश्चंस का हमारे ये सेट यहीं पे ख़त्म होता है। आशा करती हूँ आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, आपने अपने पेपर को बहुत अच्छे से दिया होगा, मेरी वीडियो से आपको लाभ हुआ होगा। तो दोस्तों इसी के साथ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और सेकंड टर्म के एग्ज़ाम के लिए मेरे साथ बने रहें। CBSE से रिलेटेड और जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें। मेरी वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद दोस्तों।